दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तलाक लेना अब हुआ आसान। Supreme Court की एक लेटेस्ट जजमेंट है Constitution Bench की। Constitution Bench मीन्स पाँच जजेस की एक बेंच थी, उसने तलाक लेने का जो हमारा टीडियस प्रोसेस है, अगर आप देखें इंडियन जुडिशियल सिस्टम में, खासकर अगर हस्बैंड divorce पिटीशन फाइल कर रहा है तो उसको कुछ ईजी किया है, काफ़ी ईजी मैं कहूँगा, क्योंकि पहले तो कई कई साल लग जाते थे divorce मिलना, बट अब Supreme Court की ऑब्जर्वेशन आई है इस जजमेंट में, डिटेल जजमेंट है तीस पेज की Constitution Bench की, जिससे ये उम्मीद है कि अब तलाक जो है ईजी मिल सकता है। क्या है इस जजमेंट के बारे में, क्या टाइटल है, क्या इसमें ऑब्जर्वेशन आई है Supreme Court की, उसके लिए ये वीडियो आप देखिए। अगर आप इस तरह की कोई लिटिगेशन फेस कर रहे हैं, divorce या मैट्रिमोनियल कुछ भी, या आपके आसपास कोई फेस कर रहा है आपका फैमिली मेम्बर रिश्तेदारों में, तो आप ये वीडियो वहाँ पर उनको रेफर कर सकते हैं। Landmark जजमेंट है अपेक्स कोर्ट की, Shilpa Shailesh versus Varun Srinivasan. Constitution bench की जजमेंट है, साइटेशन है 2023 की, पाँच जजेस बेंच हैं। ट्रांसफ़र पिटीशन थी कोई Supreme Court के पास 2014 की, ये डिसाइड हुई एक मई 2023 को। तो ये आपको इजीली नेट पे अवेलेबल होगी, आप इसको रेफ़र कर सकते हैं। इसके मेन जो डिसीज़न रहा है Supreme Court का, वहाँ पर दो पॉइंट्स थे। एक तो फिर भी थोड़ा पहले डिस्कस हो चुका है तो काफ़ी लोगों को इसके बारे में अवेयरनेस है, बट एक सेकंड पॉइंट जो है वो हम आगे इसमें पढ़ेंगे। उसमें ये बताया हुआ है Supreme Court ने कि कैसे divorce अब थोड़ा सा ईजी हो सकता है। तो पहले वाले पॉइंट की अगर हम बात करें तो Supreme Court ने वहाँ कंसिडर किया कि Supreme Court की जो पावर है आर्टिकल 142 सब आर्टिकल 1 में, क्लॉज 1 में कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में, उसने बोला कि Supreme Court जो है कोई प्रोसीजरल एस्पेक्ट के लिए बाउंड नहीं है। मींस अगर आप divorce फाइल करो म्यूचुअल कंसेंट से तो वहाँ फर्स्ट मोशन होता है, सेकंड मोशन होता है, बट अगर Supreme Court के पास कोई केस जाता है, मान लो कोई अपील जाती है या ट्रांसफ़र पिटीशन जाती है, तो Supreme Court जो है हमारे जो प्रोसीजर्स बनाए हुए हैं हिंदू मैरिज एक्ट वगैरह में या सीपीसी में, उससे बाउंड नहीं है। वो क्या कहता है Supreme Court कि मैं जो Supreme Court है कि Supreme Court के पास पावर है, वो वहीं पर फर्स्ट मोशन सेकंड मोशन सारी स्टेटमेंट्स रिकॉर्ड कर सकते हैं विदाउट वेटिंग के छः महीने के लिए रुकना है, ऐसा कुछ नहीं है। उनके पास सारी पावर्स है, वो उसको वेव ऑफ करके सेम डे divorce दे सकते हैं। दूसरी चीज़, आपकी कहीं पर भी कोई भी लिटिगेशन है, क्रिमिनल है, सिविल है, सारी लिटिगेशन जो है वो वहीं पर बाय ए कॉमन ऑर्डर वो वहाँ पर उसको क्वैश कर सकते हैं। तो लास्ट में क्या लिखा, quash and set aside other proceedings and orders including criminal proceedings. Means मान लो एक केस आपका बिहार में चल रहा है, एक केस आपका सपोज पंजाब में चल रहा है, ठीक है, तो कुछ केस वहाँ पर है, कुछ केस वहाँ पर है, बट Supreme Court में एक मामला किसी ना किसी तरह से पहुँच गया।
तो Supreme Court में अगर फैसला हो जाता है, कोई समझौता हो जाता है, तो Supreme Court के पास पावर है, Supreme Court उसको divorce भी दे देगी, कहीं जाकर आपको म्यूचुअल कंसेंट से divorce नहीं फाइल करना। दूसरी चीज़, बिहार वाला केस भी आपका क्वैश हो जाएगा, मीन्स ख़त्म कर देंगे, पंजाब वाला केस भी ख़त्म कर देंगे और आपकी लिटिगेशन जो है सारी ख़त्म हो जाएगी। तो ये 142 आर्टिकल में Supreme Court के पास पावर है। एक तो यहाँ पर ये डिसाइड हुआ। दूसरा, इससे भी ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट जो डिसीजन हुआ Supreme Court का इस जजमेंट में अंडर आर्टिकल 142 ही, Supreme Court can grant divorce in exercise of power under 142 when there is complete and irretrievable breakdown of marriage in spite of the other spouses opposing the prayer. Means अगर एक स्पाउस ओपोज भी कर रहा है बट Supreme Court को लगता है कि ये मैरिज अब चलने के काबिल नहीं है, इसको ख़त्म कर देना चाहिए, तो Supreme Court उसको ख़त्म भी कर सकता है, divorce ग्रांट कर सकता है। चाहे दूसरी पार्टी ये कहती है कि मुझे तलाक नहीं देना, तो भी Supreme Court के पास पावर है कि वो तलाक दे दे। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो आपको इसके बारे में ध्यान रखना है। अभी तक क्या था कि अगर एक पार्टी कह रही है मुझे divorce नहीं देना, तो कोई उसको divorce नहीं देता था। ज़्यादातर कोर्ट्स का ये प्रैक्टिकल व्यू रहता था कि नहीं देना। But irretrievable breakdown of marriage के ऊपर Supreme Court ने बोला कि हमारे पास पावर है, सामने वाला अपोज भी कर रहा है बट हमें लग रहा है कि मैरिज नहीं चल सकती, तो हम divorce दे देंगे, चाहे फैक्ट्स कुछ भी हो, चाहे उसमें रीजनिंग कुछ भी हो। ठीक है, सिंपल ग्राउंड क्या बनाई, इरिट्रीवेबल ब्रेकडाउन ऑफ मैरिज। हमारे हिंदू मैरिज एक्ट में स्टैट्यूट में ये ग्राउंड नहीं है, बट Supreme Court ने बोला कि हम आर्टिकल 142 में इसको एक्सरसाइज करके divorce दे सकते हैं। तो कंक्लूजन क्या बोला इसमें, लास्ट में कंक्लूजन जो है that the court has a discretion to dissolve the marriage on the ground of its irretrievable breakdown, wherein this court is satisfied that the facts established show that the marriage has completely failed and there is no possibility that the parties will cohabit together and continuation of the formal legal relationship is un-, unjustified. तो अगर ये लग रहा है कि उनके साथ अब कोई पॉसिबिलिटी नहीं है उनका साथ रहने की, या उनका जो लीगल रिलेशनशिप बना हुआ है फॉर्मल वो अनजस्टिफाइड है, तो कोर्ट जो है अपना डिस्क्रिशन जो है उसमें, आ, यूज़ करके वहाँ पर उसको मैरिज को डिसॉल्व कर सकती है। ऑब्जर्वेशंस, पैरा नंबर 33 इस जजमेंट का बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखना। इसमें वो फैक्टर्स बताए हुए हैं कि Supreme Court किन फैक्टर्स को देखकर ये डिसाइड करेगी कि मैरिज डिसॉल्व करनी है या नहीं करनी। तो ग्राउंड जो है इरिट्रीवेबल ब्रेकडाउन का कैसे पता लगेगा, कैसे Supreme Court को पता लगेगा कि मैरिज जो है अब ये काम नहीं कर रही, इमोशनली डेड है और इसको अब सुधारा नहीं जा सकता, बिफ-, अ, बियॉन्ड सैल्वेशन है। तो कुछ फैक्टर्स उन्होंने बताए। तो फैक्टर्स क्या थे देखिए इसमें। पहला, the period of the time the parties had cohabited after marriage. Marriage के बाद वो कितना टाइम साथ रहे, कब वो साथ रहे थे, मीन्स लास्ट टाइम या डेट ऑफ सेपरेशन क्या है उनकी, एलिगेशंस कैसे लगाए हैं उन्होंने एक दूसरे के अगेंस्ट। बहुत बार कई तरह के एलिगेशंस लगाए जाते हैं, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर हो गया, ब्रूटैलिटी का है, कई तरह के उल्टे सीधे एलिगेशंस यहाँ पे जो है हस्बैंड भी और वाइफ भी लगाते हैं। तो किस तरह के एलिगेशंस हैं? The orders passed in the legal proceedings from time to time, किस तरह के कोर्ट के ऑर्डर्स आए हैं अभी तक, उनके बीच में जो अभी तक की लिटिगेशन है या जो भी उनका रिलेशन है, किस तरह के उनके पर्सनल रिलेशनशिप है। एक तो होता है कि हस्बैंड वाइफ एक दूसरे को देखकर ही लड़ाई झगड़ा करना शुरू कर देते हैं, एक होता है थोड़े से शांत स्वभाव है, कैसा है, वो सब चीज़ें। Whether and how many attempts were made to settle the disputes by intervention of the court और थ्रू मीडिएशन, कि पहले उनकी मीडिएशन हुई है नहीं हुई है, क्या रिजल्ट रहा उसमें, लास्ट टाइम कब हुआ था वो मीडिएशन। सेवेंथ, सबसे इंपॉर्टेंट, इसको ध्यान रखना है, इसमें पहली बार Supreme Court ने बोला है कि अगर छः साल उनको लगता है कि छः साल से सेपरेशन है, द पीरियड ऑफ सेपरेशन जो है लंबा होना चाहिए, और अगर कहीं छः साल या छः साल से ज़्यादा का है तो एक रेलिवेंट फैक्टर बन जाता है। मीन्स अगर आपकी लिटिगेशन चल रही है और छः साल हो गए हैं तो आप किसी ना किसी तरह से कोई पिटीशन फाइल कीजिए Supreme Court में, अगर केस चला जाता है, ट्रांसफ़र पिटीशन या कोई भी किसी भी तरह की, डिपेंडिंग ऑन द सर्कमस्टांसेस, तो वहाँ Supreme Court में अगर छः साल प्लस हो गए हैं तो Supreme Court आपका कॉग्निजेंस लेके हो सकता है आपकी मैरिज को डिसॉल्व कर दे। आठवां, but these facts have not to be have to be evaluated keeping in view the economic and social status of the party. देखना पड़ेगा कि किस तरह का उनका सोशल स्टेटस है, इकोनॉमिक स्टेटस है, क्या क्वालिफिकेशन रही है उनकी, कितने बच्चे हैं, क्या एज रही है, क्या क्वालिफिकेशन बच्चों की रही है, जो बच्चे हैं या फिर स्पाउस है वो डिपेंडेंट है या नहीं है, वो सब चीज़ें भी आ, देखी जाएंगी। और divorce अगर देते हैं तो कैसे उनका ख्याल रखा जाएगा बच्चों का, स्पाउस का, वो सब चीज़ें भी Supreme Court देखेगा। कस्टडी का जो क्वेश्चन है, बच्चों के वेलफेयर का जो क्वेश्चन है, वो चीज़ें भी वो देखा जाएगा कि बच्चों को, वाइफ को उस तरह से एडिक्वेट एलिमनी भी मिले, मीन्स उनके पास इकोनॉमिक राइट्स हो कि वो जो भी बच्चे हैं उनको उनका प्रॉपर जो है आगे रख रखाव हो। तो ये कह रहे हैं कि कुछ फैक्टर्स हम दे रहे हैं, इसके अलावा भी फैक्टर्स हो सकते हैं जो Supreme Court time to time as per the situation, जो भी स्पेसिफिक सिचुएशन आएगी वहाँ पर डिसाइड करेगा। तो ये कुछ फैक्टर्स है जिनके मद्देनज़र आपको divorce मिल सकता है, Supreme Court सोच सकती है कि आपको divorce देना है। मेरा कहने का मतलब है कि अगर आप इस तरह की कोई लिटिगेशन फेस कर रहे हैं और आपको लग रहा है कि आपके कुछ सर्कमस्टांसेस इससे मिलते जुलते हैं, तो डेफिनेटली Supreme Court में अगर आप पहुंचते हैं तो वहाँ divorce मिलने के आपको चांसेस हैं। ईजी हो जाएगा, क्योंकि बहुत बार देखा गया है हमारे सिस्टम में फैमिली कोर्ट में ही चार पाँच छः साल लग जाते हैं, उसके बाद हाई कोर्ट जाता है मामला, फिर Supreme Court जाता है, Supreme Court तक पहुँचते पहुँचते दस बारह साल लग जाते हैं। ऑल्दो हिंदू मैरिज एक्ट में लिखा हुआ है कि पिटीशन को छः महीने में डिसाइड करो, बट फैमिली कोर्ट ही चार पाँच साल लगा देती हैं, राइट। तो ये आपको जजमेंट हेल्प कर सकती है, Constitution Bench की जजमेंट है, आप किसी भी कोर्ट में कहीं पर भी इसको रेफ़र कर सकते हैं, नेट पे इजीली अवेलेबल है, आप पढ़िए इसको। कोई अगर डाउट आता है, कोई आपको क्वेरी है तो ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, इस पर सिर्फ मैसेज कीजिएगा, कॉल बहुत मुश्किल होता है मेरे लिए अटेंड कर पाना। आप जब भी मुझे टाइम मिलेगा मैं आपकी क्वेरी को बेस्ट पॉसिबल वे में रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। Thank you and all the best.